Hello friends, welcome to another video of stock market. आज हम डिस्कस करने वाले LIC housing finance company के बारे में। LIC housing finance limited के जो स्टॉक है वो 400 के ऊपर ट्रेड कर रहा है एंड येस्टरडे बजट में LIC के जो न्यू IPO आने वाला है उसके ऊपर भी थोड़ा फोकस किया गया कि बहुत ही जल्द ये IPO आएगा एंड अगर बहुत डिले ना हो तो विद इन 3 मंथ भी ये IPO आ सकता है। सो इससे किसको फायदा मिलेगा? डेफिनेटली LIC housing finance जो कि ऑलरेडी इस मार्केट पे लिस्टेड है, बिफोर the IPO इस पर्टिकुलर स्टॉक को अच्छा फायदा मिल सकता है। इस स्टॉक ने उतना मूवमेंट भी नहीं दिया। अगर 52 वीक्स लो देखे 329, 52 weeks high 542। Recently इसने रिजल्ट डिक्लेयर किया है, result are also not bad, results are good. So each and every aspect ये स्टॉक आपके रडार पे होना चाहिए क्योंकि downsides are limited, upsides are definitely expected and 450 480 तक भी ये स्टॉक जाने का पोटेंशियल रखता है। सो डेफिनेटली नीचे 380 का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए जो कि स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस है क्योंकि आज ही स्टॉक 14 रुपीज चल चुका है। जिन लोगों ने पहले बाय किया है उनके लिए तो अच्छा है, अगर आपने पहले स्टॉक को बाय नहीं किया डेफिनेटली स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ ऑब्वियसली ट्रेड कीजिए। अगर आपको स्टॉप लॉस नहीं भी मेंटेन करना तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये 450 के नीचे क्लोज होगा जब तक LIC का IPO आता है तब तक, एंड ये स्टॉक न्यूज पे भी रहेगा। सो डेफिनेटली स्टॉक को आप बाय कर सकते हो। मार्केट कैप 22,090 करोड़ है, प्राइस टर्निंग 14 का, जो मुझे बहुत वैल्यू फॉर मनी लगता है। अगर हम इसके टेक्निकल को देखें सबसे इंपॉर्टेंट है RSI, MFI, relative strength index and money flow index, जो शॉर्ट टर्म में किसी स्टॉक के मूवमेंट को दिखाता है। 70 के ऊपर स्टॉक ओवरबॉट होता है, 30 के नीचे ओवरसोल्ड। RSI में इसका स्कोर है 57.7, MFI में 65.5। स्टॉक is not overbought, हालांकि टुवर्ड्स ओवरबॉट जोन की तरफ झुका हुआ है, बट डेफिनेटली जब तक 70 क्रॉस नहीं करता कंसोलिडेशन एंड प्रॉफिट बुकिंग आना थोड़ा टफ है। रिटर्न की बात करें तो स्टॉक चला बहुत है, 1 वीक में ये स्टॉक 18% चल चुका है, जहां पे 329 का इसने लो मारा एंड 405 इसका हाई है। सो डेफिनेटली थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आना लाजमी है। सो मैंने इसीलिए कहा जिन लोगों ने लो पे बाई किया वो तो स्टॉक को हाथ बंद करके होल्ड किया। अगर आपका बाइंग प्राइस 350 360 भी है तो भी आप स्टॉक को होल्ड कीजिए। 450 ये स्टॉक डेफिनेटली जाएगा, ऐसा मेरा मानना है। अगर हम 1 मंथ का हाई लो देखें वही 329 405, यानी आज ही स्टॉक ने अपने फ्रेश हाई को टच किया है जो कि 1 मंथ हाई है। 3 मंथ का जो लेवल है बहुत डिफरेंट है, 329 टू 440। सो इसी रेंज पे स्टॉक को जाना है, बट अगर आपको न्यूली बाई करना है सो एट that moment रुक जाइए। 380 अगर ये आता है उस लेवल पे आपको बाई करना है क्योंकि मार्केट बहुत ज्यादा बढ़ चुका है आफ्टर the budget. सो थोड़ा मार्केट पे भी कंसोलिडेशन आएगा, प्रॉफिट बुकिंग आएगा। सो डेफिनेटली अगर ये स्टॉक आपको करेक्शन में मिला तब इस स्टॉक को बाई कीजिए, बट अगर आप ट्रेडर हो आप वेट नहीं कर सकते तो डेफिनेटली इस प्राइस पे बाई करना है तो 380 आपका स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस होगा, but otherwise 360 to 380 is a buying zone. I am not saying that ये फिर से 320 350 जाएगा, उतना नहीं जाएगा, बहुत करेक्शन में 360 आ सकता है, बट ऐसा होना भी बहुत मुश्किल है अनटिल अनलेस निफ्टी 500-600 पॉइंट यहाँ से गिर जाए। तो डेफिनेटली अगर उस रेंज पे मिला आप बाई करो। Keep this particular stock in your radar, तब तक do not buy at that moment, थोड़ा करेक्शन में मिले तो वो बढ़िया होगा।
अगर हम इसका 100 200 सिंपल एक्सप्रेशन मूविंग एवरेज को देखें, why this particular range is very important, क्योंकि आज स्टॉक ने अपने 100 एक्सप्रेशन मूविंग एवरेज को क्लोज किया है जो है 394। अगर 400 के ऊपर ये क्लोजिंग देता है, वहां पर सस्टेन करता है तो 420 की तरफ जाएगा, but closing is very important. अगर मार्केट 2-3 दिनों में गिरता है, क्योंकि मार्केट बहुत चला है, almost 700 point in this particular week market चल चुका है, सो डेफिनेटली अगर 200-300 पॉइंट गिरता है, यूएस मार्केट करेक्ट होता है, सो डेफिनेटली ये स्टॉक 5% तो गिर सकता है, क्योंकि वो प्रॉफिट बुकिंग हुआ। So definitely I am saying 360 to 380, 380 के जोन पे मिला तो 360 आपका बहुत अच्छा स्टॉप लॉस होगा, जहां पे आपको ज्यादा कंफर्ट मिलेगा। नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस है वो 420 है, क्योंकि वो 200 एक्सप्रेशन मूविंग एवरेज उसके ऊपर जाएगा तो डेफिनेटली 440 450 तक जाएगा। So that is the range. 50 expression moving average कहाँ पे 378, that is I am saying नीचे की तरफ जो स्टॉप लॉस होगा अगर आप अप बाई करते हो तो डेफिनेटली वो 370 380 होगा। 394 तो रिस्क हो जाता है, स्टॉप लॉस हिट होने का पूरा चांस हो जाता है। सो डेफिनेटली इस चीज के ऊपर आपको ध्यान रखना है। अगर आपका बाइंग प्राइस 380 होगा तो 360 आपका in that case stop loss होगा। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस है 420, अगर यहाँ से 420 की तरफ जाता है डेफिनेटली आपको प्रॉफिट बुक करना है, क्योंकि फिर से ये वहां को टच करने के बाद 400 की तरफ आने का पूरा पूरा दमखम रखता है। मार्केट कितना भी स्ट्रांग हो कितना भी वीक हो, डजंट मैटर। अगर हम स्टॉक के साइकोलॉजिकल फैक्टर्स को देखें एंड टेक्निकली जो स्टॉप लॉस होगा वो कहाँ पे होगा, 388, 395, 403 के स्टॉक इसी रेंज पे ट्रेड कर रहा है। अगर 400 के ऊपर ही क्लोजिंग देता है तो 400 आपका एक स्टिक स्टॉप लॉस हो सकता है, but in that case stop loss hit होने का चांस बहुत ज्यादा है। सो क्या होगा, 100 एक्सपोजर मूविंग एवरेज 394, 395, सेकंड होगा 388, 380, 365, 373, these are the resistance जो आप नोट डाउन कर सकते हो एंड सपोर्ट को भी आप लिख लो। अगर हम पेयर्स के साथ कंपेयर करें so in this particular field my favourite and everybody's favourite is HDFC। Second, अगर आपको हाउसिंग फाइनेंस कंपनी के साथ ही जाना है so there are many choices and Can Fin Home always my favourite choice. 600 के करीब मैंने कैनफिन होम को रिकमेंड किया था बहुत दिन नहीं पहले, ऑलमोस्ट आप 10 दिन पहले का वीडियो देख लो या फिर I don't know within 2 weeks मैंने वीडियो बना था, तब कैनफिन होम 600 के करीब था। मैंने कहा था रिजल्ट भी अच्छे आएंगे एंड डेफिनेटली ये स्टॉक चलेगा एंड वहां से स्टॉक ऑलमोस्ट 10% चल चुका है। जिस तरह से उस स्टॉक ने मूवमेंट दिया, LIC housing finance ने भी अच्छा खासा मूवमेंट दिया एंड डेफिनेटली ये स्टॉक अभी न्यूज में है। सो करेक्शन में बाय कीजिए, स्टॉक को होल्ड कीजिए, डेफिनेटली आपको अच्छा फायदा मिलेगा। मार्केट कैप वाइज ये नंबर 18 पे है, but in this particular segment my always number 1 pick is HDFC। अगर आपको 100 रुपीज और 70 रुपीज आपको HDFC में लगाना है, थोड़ा थोड़ा आप Aavas finance, Can Fin Home, LIC housing finance in stock में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। मैक्सिमम पोर्शन जो है वो LIC housing finance नहीं, वो HDFC होना चाहिए। रिजल्ट के अगर हम फोकस करें so definitely revenue improve by 5064 crore. अगर हम एक्सपेंसेस का नंबर देखें बहुत घटा है, 892 से 553 करोड़, जिस कारण इनका फाइनेंसिंग प्रॉफिट बढ़ा है 966 करोड़ एंड प्रॉफिट बिफोर टैक्स 967 करोड़। ऐसा नहीं कि इसमें अदर इनकम शामिल है, उन्होंने अपने एक्सपेंसेस को घटाया, रेवेन्यू बढ़े, net profit 770 crore all time high, that is the reason stock 330 से 400 तक चला आया।
And definitely 420 will be the next resistance. 420 आए तो डेफिनेटली प्रॉफिट बुकिंग कीजिए, थोड़ा वेट कीजिए। इन that case 420 touch करने के बाद अगर 400 की तरफ आता है आपको थोड़ा बाइंग करना है। So what is the buying range 380 to 420। ऊपर की तरफ 420 में प्रॉफिट बुकिंग आएगा, नीचे की तरफ 380 में जबरदस्त बाइंग आएगा एंड इन that case 360 आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। आज ही स्टॉक 40 रुपीज चला है in this particular range, so definitely I am very bullish in this particular stock. अगर नीचे मिलता है डेफिनेटली होल्ड कीजिए, आपको ये स्टॉक 450 या 500 तक जाने का भी पोटेंशियल रखता है। नीचे नीचे आपको बाई करना है, बाई कीजिए। अगर आप एक बहुत ही एग्रेसिव ट्रेडर हो ना, आपके पास बहुत कैपिटल है तो डेफिनेटली आप इस रेंज भी बाई कर सकते हो। अगर आपके पास पेशेंस नहीं है तो यहाँ पे भी अगर आप बाई करते हो, I hope के LIC का IPO आने तक इसमें आपको 15 to 20% का और मूवमेंट मिल जाएगा। परफॉर्मेंस स्पेक्टेकुलर, 770 करोड़ का प्रॉफिट है versus 250 crore and one of the best profit इस पर्टिकुलर कंपनी ने शो की है। एक्सपेंसेस को कंट्रोल किया है and that is a big thing. अगर हम इस पर्टिकुलर कंपनी के स्टैंडअलोन रिजल्ट को देखें तो standalone results are also good and in particular quarter इन्होंने अपने NPA level को भी अच्छी तरह से कंट्रोल किया है, there is no doubt on that. Last में अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें, प्रमोटर्स जो है उनके पास जो स्टेक है 45%, FI is very bullish. ऐसे बहुत PSU है जिसमें FI इतना बुलिश होता है, 23.46% उनका स्टेक है। FI ने जबरदस्त बाइंग भी किया है आफ्टर the result. DI का 14-15% स्टेक है, public holding 16%। Share holding pattern is very good, everything is very attractive, so just buy this particular stock. मैंने आपको लेवल बोल दिया है एंड होल्ड it, आपको अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगा चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिए। See you in the next video, till then good bye.